रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी सम्मता रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी सम्मता। अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं। हाँ जी, तो नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक हैं, स्वस्थ हैं। तो आज की इस वीडियो में आज हम चर्चा करने वाले हैं स्रग्विणी छंद के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम स्रग्विणी छंद का परिचय, लक्षण, उदाहरण और इस छंद को हम किस प्रकार से गा सकते हैं, अर्थात इस छंद का जो सुंदर लय है और राग है, इसके बारे में जानने वाले हैं। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा और इन्फॉर्मेटिव सा ये वीडियो होने वाला है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप संस्कृत साहित्य के जितने भी छंद हैं उन छंदों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, उन छंदों को जानना चाहते हैं कि उन छंदों को कैसे गाना है, तो इसके रिगार्डिंग एक पूरा मेरा प्लेलिस्ट बना हुआ है। मैं उस प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो आई बटन पे या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पे जितने भी छंद है सभी छंदों के बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है, कैसे गाना है, कैसा क्या लक्षण है, क्या लय है, आप सीख सकते हैं अगर आप छंद नहीं जानते हैं तो। तो चलिए आज का जो ये स्रग्विणी छंद का आ, वीडियो है इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो स्रग्विणी छंद है यह संस्कृत काव्यशास्त्र का एक अत्यंत सुंदर और विशिष्ट छंद है। किस लिए विशिष्ट छंद है? क्योंकि इस छंद का जो प्रयोग है वो अधिकतर स्तोत्र काव्य, स्तुति काव्य या फिर प्रशंसा आदि काव्य में अधिकतर प्रयोग किया जाता है। अर्थात जितने भी स्तुति है, अर्थात भगवान की स्तुति की गई हो या फिर जितने भी स्तोत्र काव्य है, इन उन ऐसे छंदों में, ऐसे श्लोकों में स्रग्विणी छंद का अधिकतर प्रयोग किया गया है। ठीक है, जो स्रग्विणी छंद है, जो स्रग्विणी शब्द है वो स्रग शब्द से बना है। इससे पहले हमने जो है स्रगधरा छंद के बारे में बताया था। तो स्रगधरा जो शब्द है वो भी स्रग शब्द से ही बना है, और उसी प्रकार ये जो स्रग्विणी शब्द है वो भी स्रग शब्द से बनता है, जिसका अर्थ होता है माला। ठीक है, और स्रग शब्द से ही स्रग्वी शब्द बनता है। इस प्रकार माला धारण करने वाले पुरुष को कहते हैं स्रग्वी और माला धारण करने वाली स्त्री को कहते हैं स्रग्विणी। जैसे धनी, धनिनी, गुणी, गुणिनी, ज्ञानी एवं ज्ञानिनी। इस प्रकार स्रग्विणी का तात्पर्य हुआ माला धारण करने वाली रमणी, अर्थात माला धारण करने वाली कोई स्त्री। कहने का तात्पर्य यह है कि जब कोई स्त्री माला को धारण करती है, ठीक है, या फिर अलंकार रूप पे या फिर बालों के पीछे अगर जब कोई माला को धारण करती है तो वो देखने में अत्यंत सुंदर लगती है, रमणीय लगती है। ठीक उसी प्रकार ये जो स्रग्विणी छंद है, इसका जो लय और राग है इतना मधुर, कर्णप्रिय, मतलब जिसको सुनने के बाद आपका हृदय मन प्रसन्न हो जाएगा, मतलब मनमुक्त एकदम आह्लादित हो जाएगा। आप कैसे आह्लादित होगा आपको, इसलिए पूरा वीडियो कंटिन्यू करना है, स्किप नहीं करना है। तो इसके बाद कहते हैं कि माला से शोभा उत्पन्न होती है, तो शोभा को उत्पन्न, शोभा उत्पन्न करने वाली को स्रग्विणी कहते हैं, जो जैसा कि मैंने आपको बताया। अब इस स्रग्विणी छंद का बेसिक स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि जो स्रग्विणी छंद है उसके प्रत्येक चरण में बारह वर्ण होते हैं। इस प्रकार संपूर्ण श्लोक में अड़तालीस अक्षर होते हैं। और ये जो छंद है प्रत्येक चरण में चार रगण होते हैं। गण अर्थात जो आठ गण होते हैं, जो संस्कृत साहित्य का मूल है, मतलब मेन है, जैसे व्याकरण का है माहेश्वर सूत्र, ठीक वैसे ही संस्कृत छंद सूत्र का जो है मेन जो है वो स्ट्रक्चर गणों पे डिपेंड है। कौन कौन से गण है? यगण, मगण, रगण, जगण, भगण, इस प्रकार से आठ गण है, जिनको कैसे हम याद कर सकते हैं? य माता राजभान सलगा, य माता राजभान सलगा, इस प्रकार से तो चार रगण होते हैं। इसीलिए इस छंद को समवृत, समवृत से तात्पर्य है कि जो वर्ण है वो बारह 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 करके है, इसलिए समान वर्ण है, इसलिए समवृत। और चूंकि चार गण है और गण में भी क्या है, सिर्फ रगण, रगन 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 रगण, इसीलिए इस छंद को भुजंग प्रयात छंद के जैसा ही समवृत और समगण छंद भी कहा जाता है। और इस छंद के पाद के अंत में यति होती है, ठीक वैसा ही जैसे कि भुजंग प्रयात छंद में भी था। अगर आपने भुजंग प्रयात छंद का वीडियो नहीं देखा है तो उसको भी देख लेना, बहुत सुंदर सा लय है भुजंग प्रयात छंद का, आपको जो है लिंक मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ये है समवृत और समगण छंद कहलाता है, जो चार रगणों से युक्त होता है। अगर इसका हम लक्षण को देखें तो गंगादास कृत छंदो मंजूरी में इसका लक्षण दिया गया है कीर्तितेश चतुरे फिका स्रग्विणी। उसके बाद केदार भट्टकृत वृत्त रत्नाकर में कहा गया है रस चतुर्भीर्युता स्रग्विणी संगता या फिर सम्मता। और छंदा सूत्र में कहा गया है स्रग्विणी रहा। अर्थात तीनों लक्षणों का जो तात्पर्य है वो यह है कि स्रग्विणी छंद के प्रत्येक चरण में क्रमशः चार रगण होते हैं। स्रग्विणी रहा, रह से तात्पर्य है रगण, ठीक है। और इसके बाद कहते हैं कि रहिश चतुर्भिर्युता, रहिश रहिश चतुर्भी अर्थात रगण चार रगण से युता युक्त स्रग्विणी, स्रग्विणी को सम्मता सभी मतों के बारे में जानो। उसके बाद ये क्या कहता है, कीर्तितेश चतुरे फिका स्रग्विणी, अर्थात कीर्तितेश प्रसिद्ध है, चतुरे फिका तो चार जो रगण है उससे स्रग्विणी जो है वो प्रसिद्ध है। अर्थात जो स्रग्विणी छंद है वो प्रत्येक चरण में क्रमशः चार रगण होते हैं और पादांत में यति होता है। तो इसको हम किस प्रकार से गा सकते हैं? तो देखिए, इसको हम दो प्रकार से गा सकते हैं। एक जो पारंपरिक लय है और ये जो छंद है, अगर आपने भुजंग प्राय छंद देखे हैं तो मैं वहाँ पर बताया था कि वो जो जो भुजंग प्राय छंद है उसका आधुनिक संगीत में भी प्रयोग होता है। ठीक वैसे ही ये जो स्रग्विणी भी छंद है इसका भी आधुनिक संगीत में, आधुनिक संगीत जगत में बहुत भरपूर प्रयोग होता है। तो दोनों लय के बारे में हम जानेंगे कैसे। तो जो पहला पारंपरिक है वो क्या है? रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता, रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता, रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी सम्मता, रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी सम्मता। अर्थात इसका अधिकतर कहाँ पर प्रयोग होता है? भक्ति में प्रयोग होता है। जैसे इसका एक गाना भी है कि आ, क्या है आपका वो है, कौन कहते हैं भगवान होते नहीं, रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी सम्मता। तो ये जो है ये एक है पारंपरिक। और जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि जो स्रग्विणी छंद है इसको एक मतलब आधुनिक संगीत में भी इसका बहुत प्रयोग होता है। आप जब सुनिएगा तो आपका भी मतलब आप चौकित हो जाएंगे कि ऐसा भी हो सकता है क्या, कि ये जो स्रग्विणी छंद है जिसको हम सोचते हैं कि बहुत हार्ड होगा या फिर क्या इसका लय होगा पता नहीं चलता है, लेकिन जैसे कि ये पहला बताया कि ये तो आपको ये लय अभी सुने हैं और इस जो अभी जो बताऊंगा वो भी आप लय सुन चुके हैं। तो सुनिए वो क्या है। रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता, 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 मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता। तो इस प्रकार से जो स्रग्विणी छंद है इसका आधुनिक संगीत शास्त्र में भी प्रयोग होता है। तो इसका अब उदाहरण देख लेते हैं, ठीक है। तो जो अच्युताष्टकम है उसमें स्रग्विणी छंद का प्रयोग किया गया है। तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इसका जो प्रयोग है वो अधिकतर भक्ति काव्यों में प्रयोग किया जाता है। तो श्री कृष्ण के से संबंधित ये जो है आ, श्लोक है, इसको हम किस प्रकार से गाएंगे सुनिए। अच्युतं केशवं राम नारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचंद्रं भजे। तो ये स्रग्विणी छंद कैसे हैं तो देखते हैं। स्रग्विणी छंद में क्या गया, रईश चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता। चतुर चतुर रही अर्थात चार रगणों से युक्त है। रगण का जो वो क्या है, राजभा, अर्थात गुरु लघु फिर गुरु, इस प्रकार के क्रम में जो रगण होता है वो उसका स्ट्रक्चर होता है। तो देखिए यहाँ पर भी जो है गुरु लघु गुरु, अगर आपको समझ नहीं आ रहा गुरु लघु गुरु क्या है तो जो संस्कृत छंदशास्त्र का जो पहला वीडियो है उसको देख लेना आप, आपको जो क्लियर हो जाएगा कि गुरु लघु गुरु क्या है। तो इस प्रकार से चार रगण, चार चार रगणों से युक्त होने के कारण ये स्रग्विणी छंद कहलाता है, जो कि इस प्रकार से हम इसको गा सकते हैं। अच्युतं केशवं राम नारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे। विष्णवे जिष्णवे शङ्खिने चक्रिणे रुक्मिणी रागिणे जानकी जानये वल्लभी वल्लभायार्चितायात्मने कंसविध्वंसिने वंशिने ते नमः। कंसविध्वंसिने वंशिने ते नमः। तो अभी तक अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को एक प्यारा सा कमेंट कर देना वीडियो में, ठीक है। तो जैसा कि मैं बताया, इस छंद को आधुनिक में भी जो है प्रयोग होता है। तो इसी श्लोक को अगर हम आधुनिक जो लय में और एक बताया और दूसरे लय में अगर हम इसको गाने का प्रयास करें तो वो किस प्रकार से गा सकते हैं उसको भी मैं आपको सुनाता हूँ। अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो वो है अच्युतं केशवं राम नारायणं अच्युतं केशवं रामनारायणं कृष्णदामोदरं वासुदेवं हरिं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे। विष्णवे जिष्णवे शङ्खिने चक्रिणे विष्णवे जिष्णवे शङ्खिने चक्रिणे रुक्मिणी रागिणे जानकी जानये वल्लभी वल्लभायार्चितायात्मने वल्लभी वल्लभायार्चितायात्मने कंसविध्वंसिने वंशिने ते नमः कंसविध्वंसिने वंशिने ते नमः। रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता रश्चतुर्भिर्युता स्रग्विणी संगता। तो इस प्रकार से जो स्रग्विणी छंद है इसको हम गा सकते हैं, ये लक्षण है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।